हेलो दोस्तों आज में बताऊंगा कि बिक वर्क में सब्सोर वालम इंक उसमें मॉटर कितना है और उस मॉटर में सिमेंट का क्वाण वह वह मेरे नोबताऊंगा ठीक है कालकुलेशन अफनमेशन फृट्वेश के लिए जो मैं पिश्राघ्व है मॉडिलर इसका साइज है 190 इंटो 90 इंटो 90 इंटो 90 टीक है यह साइज है 190 mm, 90 mm, 90 mm, ठीक है, इसे नहीं है, मौटर का थेक्नस मैंने पक रहा है, 10 mm, रेशियो है, सिमेंट सैंड का 1 इस्टो 6, ठीक है, यह 1 पार्ट जो है, यह है सिमेंट, और यह 6 जो है, यह है मेरा सैंड, ठीक है, हमने वॉल्यूम कंसिरेट किया है, वनेम क्यों, चलिए, पहले निकालते हैं, वॉल्यूम ओफ ब्रिक विद मॉटर, वॉल्यूम ओफ वन ब्रिक विद मॉटर, तो ब्रिक का साइज ऐसे कितना है, 190, अगर 10 mm का मॉटर लगेगा, तो कितना हो जाएगा, 200, वैसे ही हाइट में, 90 का अगर ब्रिक साइज है, तो ब्रिक प्लास्टर के लिए 10 mm और बढ़ेगा, इसमें भी 10 mm और बढ़ेगा, ठीक है, तो प्लास्टर के साथ, एक ब्रिक का साइज कितना हो जा रहा है, 200 x 100 x 100, ठीक है, यह रहाँ, 200 x 100 x 100, इसको बॉल्यम निकालेंगे, हम लोग तो आएगा, 0.002 cubic meter, 200 mm है मेरा, उसको मीटर में convert किया हो, ठीक है, तो यहाँ से मुझे, मेरा निकल जाएगा, number of bricks in 1 mq, in 1 cubic meter, कितना होगा, 1 को डिवाइट करेंगे, एक हीटे से, with plaster, 0.002, इसको डिवाइट किजिएगा, तो देखिएगा, देखना आएगा, 500 numbers, तो, एक mq में मेरा कितना इटा लग रहा है, 500, ठीक है, चलिए, अब निकालते है, volume of one brick, क्यों निकालेंगे, आभी पदादा चल जाएगा, volume of one brick, यह जो volume निकालना है, यह with mortar नहीं है, यह without mortar है, यह था with mortar, यह होगा without mortar, मतलब सिर्ट, brick का size कितना है, 190 mm, 90, 90, ठीक है, तो, 0.19 into 90 into 90, इसका volume कितना हैगा, इतना, ठीक है, तो हम अब देखेंगे, 1m cube में, volume covered कर रहा है, सिर्फ brick कितना कर रहा है, 1m cube में, सिर्फ brick के दुआरा, कितना volume cover किया जा रहा है, ठीक है, volume covered by 500 numbers of brick, कैसे निकलेगा, एक बॉल्यम, एक बॉल्यम कितना निकला मेरा, यह, इसको अगर 500 से multiply करेंगे, तो 500 bricks का volume निकल जाएगा, 500 into 1539, कितना रहा है, 7695 cubic meter, देखिए, 1m cube में, यह volume है, सिर्फ brick का, तो 1m cube से अगर इस brick को माइनस कर देंगे, तो क्या निकलेगा मेरा, मॉटर का volume, तो, volume of mortar, 1-0.7695, कितना हैगा, 0.2305 cubic meter, यह मैं निकल गया, मॉटर का volume, और यह है वेट कंडिशन में, हमें निकालना होगा, ड्राइ कंडिशन में, ड्राइ वोल्यूम, और, मॉटर, 0.23, वेट कंडिशन, का, 33% और इंक्लीज होगा, तब जाको वो बनेगा, ड्राइ वोल्यूम, तो 1.33 से मल्टिप्लाई कर दिजएगा, आ जाएगा, 0.306565 cubic meter, यह होगया मेरा, ड्राइ वोल्यूम, ठीक है, अब इस मॉटर के वोल्यूम में, हमारा, सिमेंट भी है, सैंड भी है, तो वो कॉंटिट निकाल लेते हैं, सिमेंट कितना होगा, ड्राइ वॉल्यूम लिखिए, 6565 into, सिमेंट का रेशियो कितना है, 1 पार्ट, 1 by 7, 7 खाँ से आया, सम ओफ रेशियो, 1 प्लस 6, into density of सिमेंट, कितना होता है, 1440, इससे अगर कल्कुवेट करेंगे, तो आएगा 63 kg, ठीक है, मतलब, 1 M3, ब्रीक वाग के लिए, अगर इस साइज का ब्रीक है, तो 190-1990 का, हमारा सिमेंट कितना लगेगा, 63 kg, या कह लो, 1.26, बैक्स, ठीक है, सेंड, 0.306565 into, सेंड का रेशियो कितना है, 6, 6 by 7 into, यह मेरा हुआ क्यूबिक मिटर, क्यूबिक मिटर को अगर, 35.3147, इस से अगर मल्डिप्लाई कर देता है, तो मिरा आ जाएगा, CFT में जाए, 9.28 CFT, यह खेलो, क्यूबिक, फिट, ओके, तो यह हुआ मेरा, आज का टुटेवरियो, कुछ भी प्राब्नम होगा, तो आप प्लीज, कमेंट बॉक्स में, कमेंट कीजिए, अपना फीड़ बैक दीजिए, और कुछ जानना है, तो जरूरू आँ पर बताईए, मैं उसको पर वीडियो बनाऊँगा, आज के लिए इतना ही, थैंक यू,